तो दोस्तों आज है ट्वेंटी फोर्थ मार्च 2024, बात करेंगे इस वीडियो पे पावर सेक्टर की दिग्गज कंपनी एनएचपीसी लिमिटेड की शेयर्स के बारे में, जिसके ऊपर लगातार मेरा खरीदारी करने का राय था। इवन आज भी मेरा राय एकदम सेम है। तो लगातार एक से डेढ़ महीने शेयर में गिरावट के बाद फाइनली शेयर में बाउंस बैक देखने को मिला, जैसे कि थर्सडे और फ्राइडे के दिन शेयर में काफ़ी हद तक रिकवरी हुआ। अभी तो देखिए बहुत रिकवरी होना बाकी है, I think आगे सब कुछ अगर ठीक ठाक रहा तो होगा जरूर। फ्राइडे के दिन शेयर क्लोजिंग दिया पचासी रुपये बीस पैसे पे, लगभग one point three one percent तेजी के साथ। तो दोस्तों न्यूज़ काफ़ी गर्म है because Friday यानी शुक्रवार के दिन बाजार क्लोज हो जाने के बाद मर्जर का अनाउंसमेंट हुआ। आइए सबसे पहले मैं आपको सीधा न्यूज़ के ऊपर लेके चलता हूं, उसके बाद हम बाकी डिस्कशन करेंगे कि आपका आगे का रणनीति क्या हो सकता है एनएचपीसी लिमिटेड शेयर को लेके और कौन सी लेवल पे आपको बाई करना चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको लेके आया हूं बीएसई की ऑफिशियल वेबसाइट पे, ताकि आपके मन में कोई डाउट ना रहे कि कब और कितने बजे का अपडेट है। दोस्तों आप थोड़ा कैलकुलेट करके देख लीजिए, बाईस तारीख कौन सा वार था, जैसे कि आपको मालूम होगा फ्राइडे था, शुक्रवार था। तो फ्राइडे जब बाजार क्लोज हो गया था ना, लगभग शाम के छः बज के अट्ठाईस मिनट पे ये न्यूज़ पब्लिश हुआ था, मतलब कंपनी की तरफ से एक्सचेंज को इन्फॉर्म किया था। अब देखिए आप चाहे तो यहाँ पे पीडीएफ को भी ओपन करके पढ़ सकते हो। बेसिकली यहाँ पे इतना ही मेंशन किया है मर्जर से रिलेटेड, तो मैं आपको थोड़ा पढ़ के सुना देता हूँ। यहाँ पे जो छोटे अक्षर में लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है दे देखिए, स्कीम ऑफ मर्जर यानी amalgamation of Jal power corporation limited. ये जल पावर कॉर्पोरेशन लिमिटेड कौन सा कंपनी है? ये दोस्तों एनएचपीसी का ही एक सब्सिडरी कंपनी है, जो कि थोड़ा अलग था, मतलब अलग सेपरेटली यहाँ पे काम करता था। With NHPC limited is submitted. तो यहाँ पे दोस्तों मेंशन किया कंपनी कि एनएचपीसी लिमिटेड का एक सब्सिडरी कंपनी जिसका नाम है जल पावर कॉर्पोरेशन लिमिटेड, इसके साथ एनएचपीसी लिमिटेड की मर्जर हो जाएगा। अब ये कब होगा कोई भी अभी देखिए ऑफिशियली डेट वगैरह अनाउंसमेंट नहीं किया, I think बहुत जल्दी अनाउंसमेंट हो जाएगा। बट ये अनाउंसमेंट दोस्तों मैं बोलूँगा मंगलवार जब बाजार ओपन होगा शेयर में थोड़ा सा तेजी दिखाई दे सकता है, because जब कोई कंपनी मर्जर करेगा ना, इसका सीधा सीधा बिजनेस जो है वो एक्सपैंड होगा। क्योंकि अभी तक क्या हो रहा था कि एनएचपीसी जो भी यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट मिले वो तो अच्छी बात है, और उसके साथ साथ अभी क्या होगा जब ये मर्जर का प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा जल पावर कॉर्पोरेशन लिमिटेड के साथ, इसका जो बैलेंस शीट है या इसका जो प्रोजेक्ट है या कंपनी को जो कॉन्ट्रैक्ट मिलता है, ये भी दोस्तों एनएचपीसी का जो बैलेंस शीट है वहाँ पे ऐड हो जाएगा। होपफुली दोस्तों आपको क्लियर हो चुका है कि क्यों ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। दूसरा न्यूज़ दोस्तों, एक और शानदार न्यूज़ मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये देखिए NHPC board to mull raising debt on 27 March 2024। तो दोस्तों कंपनी फंड रेज करेगा और यहाँ पे एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का मीटिंग ऑर्गेनाइज किया 27 मार्च 2024 को। आप सभी को मैं रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रख दीजिए। 27 तारीख को जैसे ही कंपनी द्वारा अपडेट आ जाएगा फंड रेजिंग से रिलेटेड, सबसे पहले मैं आपको इसी चैनल के ऊपर वीडियो के थ्रू जो शेयर कर दूंगा। तो यहाँ पे देखिए क्या मेंशन किया, NHPC said that its board will meet, मतलब यहाँ पे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की मीटिंग होगा 27 मार्च को, 27 March 2024, to consider raising debt during financial year, ये देखिए 24-25। तो जैसे कि आपको मालूम होगा कि थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च के दिन जो प्रीवियस फाइनेंशियल अभी चल रहा है, मतलब फाइनेंशियल ईयर 24 वो खत्म हो जाएगा और फर्स्ट अप्रैल से फाइनेंशियल ईयर 25 वो शुरुआत हो जाएगा। तो फाइनेंशियल ईयर 25 में दोस्तों कितने करोड़ का, या आप बोल सकते हो कि कौन कौन सी रूट में यहाँ पे फंड रेज होगा, वो दोस्तों कंपनी अनाउंसमेंट करेगा। बट फिलहाल के लिए आप इतना देख लीजिए, कंपनी यहाँ पे जो मेंशन किया है, जो रेजिंग डेट ड्यूरिंग डेट मतलब डिवेंचर, डिवेंचर के थ्रू यानी बॉन्ड्स के थ्रू कंपनी यहाँ पे फंड रेज करने का प्लान किया। अब देखिए ये मैं लास्ट डे इरेडा के केस में समझा चुका हूँ, जो लोग देखा था अच्छी बात है, जिनको नहीं मालूम इसका मतलब क्या, मैं आपको समझा देता हूँ आसान भाषा में। सपोज ये एक एबीसीडी कंपनी है, सी फॉर कंपनी, अगर ये कंपनी को फंड रेज करना है तो इनके हाथ में देखिए दो ही तरीका है। अगर नॉर्मली बात करें दो ही तरीका होता है, ठीक है। एक हो गया इक्विटी शेयर को सेल करके, दूसरा हो गया आपका बॉन्ड्स को सेल करके, जिसे हम बोलते हैं डेट या डिवेंचर, ठीक है। इक्विटी शेयर को सेल करके इसमें भी अलग अलग रूट होता है, जैसे कि एफपीओ हो गया, शायद आपने सुना होगा एफपीओ का नाम है ना, एफपीओ हो गया, क्यूआईपी हो गया। तो उस केस में आपने ये भी शायद सुना होगा कि जब कोई कंपनी एफपीओ हो गया, ओएफएस हो गया, क्यूआईपी हो गया, ये लॉन्च करता है ना, उसमें हमेशा डिस्काउंटेड, क्या डिस्काउंटेड वैल्यूएशन में किया जाता है, जिस वजह से शेयर में गिरावट होता है। और जो कोई कंपनी बॉन्ड्स के थ्रू फंड रेज करता है, डेट के थ्रू करता है, एनसीडी के थ्रू करता है, मतलब नॉन कन्वर्टेबल डिवेंचर इसके थ्रू करता है या कन्वर्टेबल डिवेंचर के थ्रू करता है, उसमें हमेशा करेंट मार्केट प्राइस के ऊपर किया जाता है। ये दोस्तों थोड़ा बहुत फर्क है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए कंपनी क्लियरली मेंशन किया डेट के थ्रू करेगा, डेट फॉर डिवेंचर के थ्रू, और जिसके कारण I think कि अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा, ठीक है, शेयर में एक अच्छा जंप आपको देखने को मिल सकता है। ऑब्वियसली शेयर होल्डर के लिए तो 27 तारीख बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है और उसी दिन मैं आपको शेयर कर दूंगा इसी चैनल के ऊपर, ठीक है। अब तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं, इसी चैनल के ऊपर आपको मिल जाएगा video. Okay, next important update देखिए, ये आज का अपडेट है चौबीस तारीख, जैसे कि आप देख सकते हो ट्वेंटी फोर्थ मार्च 2024 आज सुबह का अपडेट है, लोकसभा इलेक्शन 2024। तो जैसे कि आपको मालूम है कि अप्रैल की आखिरी हफ्तों से ही जो चुनाव का प्रोसेस है शुरुआत हो जाएगा अलग अलग स्टेट्स में, और उसका जो I think नतीजा आउट होगा फोर्थ जून को I think, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो एक्सपर्ट द्वारा रिकमेंडेशन आया है कुछ शेयर्स को, कुछ पीएसयू कंपनी की शेयर भी है, कुछ प्राइवेट कंपनी की शेयर है, बट खास तौर से यहाँ पे पीएसयू सेक्टर को रिकमेंड किया, उसके साथ साथ यहाँ पे कुछ मेंशन भी है। देखिए ये मेरा मेरा कहना नहीं है, बेसिकली जो एक्सपर्ट के अकॉर्डिंग है, जैसे कि आप देख सकते हो मेंशन किया एक्सपर्ट के अकॉर्डिंग कि देखिए अगर इस बार फिर से जो हमारे आज की जो गवर्नमेंट है यानी भाजपा सरकार फिर से वापसी होता है तो कुछ स्पेसिफिक सेक्टर है वहाँ पे एक अच्छा खासा तेज़ी हो सकता है और लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स को यहाँ पे दोस्तों इन्वेस्ट करना चाहिए। मेरे अकॉर्डिंग नहीं है, ये जो एक्सपर्ट है उनके अकॉर्डिंग मैं बोल रहा हूँ। कौन कौन सी सेक्टर, जैसे आप देख सकते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर की, अक्सर मैं बोलता रहता हूँ कि इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर जो प्रेजेंट गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ है, स्कीम्स है, वो परफेक्टली फिट होता है, है ना। उसके बाद देखिए डिफेंस हो गया, ऑयल हो गया, पावर हो गया, रिन्यूएबल एनर्जी हो गया, पीएसयू हो गया, ऑटो हो गया, बैंकिंग स्टॉक। तो ये जो सारे इंपॉर्टेंट सेक्टर्स है दोस्तों, इसमें तेज़ी होने का चांस है। इवन लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करने का भी राय दिया, मैं नहीं, यहाँ पे जो एक्सपर्ट है उनके अकॉर्डिंग। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे एनटीपीसी हो गया, एनएचपीसी हो गया, आपके बेल हो गया, ये कुछ शेयर्स है जैसे कि यहाँ पे मेंशन किया, जैसे कि देखिए यहाँ पे इलेवन शेयर्स है, ग्यारह शेयर, एक हो गया आपका बेल, एनटीपीसी, एनएचपीसी का भी नाम लिखा है, महिंद्रा एंड महिंद्रा हो गया, सुजुकी हो गया, ओएनजीसी हो गया, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स यानी एचएल हो गया, आईसीआईसीआई बैंक हो गया, एक्सिस बैंक हो गया, State Bank of India, Canara Bank. तो ये जो ग्यारह कंपनी की शेयर है यहाँ पे रिकमेंड किया है आपके एक्सपर्ट द्वारा। ओके नेक्स्ट दोस्तों, लास्ट डे हमने देखा शेयर में ना केवल एक डेढ़ परसेंट की तेज़ी था बल्कि वॉल्यूम भी काफ़ी बढ़िया था और खास करके नेक्स्ट डे मंगलवार के लिए लगभग पाँच हज़ार आठ सौ चौवालीस क्वांटिटी का शेयर ए मॉडल पे लग चुका है बाइंग साइड में। देखिए टोटल साढ़े सात करोड़ के ऊपर शेयर ट्रेड हुआ, जिसमें डिलीवरी देखने को मिला साढ़े उन्नीस परसेंट के आसपास, nineteen point four six percent के आसपास। तो कहीं ना कहीं देखा जाए शेयर अभी देखिए बाउंस बैक तो कर चुका है, बट हाँ कुछ क्रूशियल लेवल अगर ब्रेक कर लिया तो I think कि आगे आने वाले टाइम पे शेयर में एक अच्छा जंप भी आपको देखने को मिल सकता है। खैर दोस्तों न्यूज़ तो कवर कर लिया, बात करेंगे आपका आगे का रणनीति क्या हो सकता है। तो चलिए मैं आपको सीधा टेक्निकल चार्ट पैटर्न को लेके चलता हूँ। तो दोस्तों अभी आपके सामने मैं ओपन कर लिया एनएचपीसी की लास्ट तीन महीने की कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न। शुरुआत करेंगे एनालिसिस, बट उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो भी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। और आप सभी को रिक्वेस्ट करूंगा, देखिए इस वीडियो अपलोड करने से पहले ऑलरेडी मैं चार इंपॉर्टेंट टॉपिक और वीडियो अपलोड कर चुका हूं इसी चैनल के ऊपर। तो अगर आपने नहीं देखा वो चारों वीडियो तो रिक्वेस्ट करूंगा एक बार प्लीज़ वीडियो को खत्म करने के बाद चैनल पर विजिट कीजिए और जरूर चेकआउट करना। चारों इंपॉर्टेंट टॉपिक को दोस्तों आज वीडियो अपलोड ऑलरेडी कर चुका हूँ। Okay back to the point, NHPC. NHPC की शेयर ऑलरेडी हमने देखा कि अपना ऑल टाइम हाई टच किया था फरवरी की फर्स्ट वीक पे अराउंड एक सौ पंद्रह सोलह के आसपास। उसके बाद एकदम से सेकेंड वीक पे गिरावट, बीच में थोड़ा सा रिकवरी करने की कोशिश, सौ रुपये के आसपास रेजिस्टेंस, थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन, फिर से करेक्शन हमें देखने को मिला, खास करके सेबी चीफ की स्टेटमेंट आने के बाद शेयर लगभग अपने पुराने जो सपोर्ट लेवल था, मतलब कौन सा सपोर्ट लेवल, फरवरी की सेकेंड वीक पे जहाँ पे सपोर्ट मिला था उसी लेवल के आसपास, यानी अराउंड सेवेंटी रुपीज़ के आसपास एक अच्छा सपोर्ट मिला था। तो ऐसे में अगर हम बात करें क्या किया जाए, तो सबसे पहली बात देखिए, अक्सर मैं बोलता रहता हूँ कि देखिए लॉन्ग टर्म, लॉन्ग टर्म। अब देखिए बहुत सारे इन्वेस्टर्स बिगिनर्स पूछते हैं कि सर लॉन्ग टर्म मतलब कितना लॉन्ग टर्म। तो देखिए मैं यहाँ पे जो भी आपको रिकमेंड करता हूँ ना, वो छः महीने एक साल नहीं, लॉन्ग टर्म फॉर कितना, मिनिमम पाँच साल आपको देना तो पड़ेगा ही, ठीक है। मिनिमम पाँच साल आपको देना पड़ेगा, पाँच साल, ठीक है। पाँच साल आप दीजिए, पेशेंस रखिए, कंपनी आपको बदले में रिटर्न देगा। बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है, ठीक है, जो अक्सर मैं बोलते रहता हूँ ना, P is equal to P is equal to P, इसके पीछे रीज़न देखिए बहुत ही सिंपल है, पेशेंस रखिए, प्रॉफिट आएगा तभी पैसा मिलेगा, है ना। तो कंपनी देखिए फंडामेंटल बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी है, अभी तो मर्जर भी हो जाएगा तो ऑब्वियसली कंपनी का व्यापार जो है, बिजनेस है वो और एक्सपैंड होगा। और कंपनी का खासियत ये भी है कि ये डिविडेंड बहुत अच्छा पे करता है। तो इमीडिएट अगर हम बात करें, अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो ऊपर की तरफ जो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, या तो आप उसको ब्रेक करने के बाद इन्वेस्ट कर सकते हो, या तो करंट मार्केट प्राइस के ऊपर भी कर सकते हो, वो डिपेंड करता है आपके ऊपर। ऊपर की तरफ स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल नाइन्टी के आसपास, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे, मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ, मल्टीपल टाइम्स यहाँ पे लास्ट एक महीने के आसपास देखिए यहाँ पे बार बार आया था, रेजिस्टेंस मिला था, बार बार यहाँ पे देखिए रिजेक्ट हुआ था। तो नाइन्टी अगर क्रॉस कर लिया तो I think share में एक अच्छा मोमेंटम जनरेट होगा, अदरवाइज शेयर थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन कर सकते हैं। बट कोई भी सिचुएशन में मैं बोलूँगा कि थोड़ा पेशेंस रखिए और लॉन्ग टर्म के लिए छोड़ दीजिए। बाकी दोस्तों आपके पास अगर शेयर है कोई भी लेवल पे होल्ड करें, चाहे लॉस में हो या प्रॉफिट में हो।
बाकी इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।